दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बिहार के टॉप बड़ी न्यूज़ को देखेंगे। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप बिहार के किस ज़िले में रहते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की पहली और बड़ी खबर से। गर्म पछुआ ने बिहार में बढ़ाई तपिश, पटना, गया, शेखपुरा और डेहरी में पारा 40 डिग्री के पार। बिहार में पछुआ का ताव महसूस होने लगा है। पछुआ हवा में नमी की मात्रा बेहद कम होने की वजह से बुधवार को हवा में तपिश महसूस हुई। गर्म हवाओं के झोंके 30 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रहे थे। प्रदेश में केवल अररिया और किशनगंज को छोड़ दे तो समूचे प्रदेश में उच्चतम तापमान सामान्य से एक से चार अधिक डिग्री तक पहुंच गया है। अगले कुछ दिन क्रमशः तापमान बढ़ते रहने के पूर्वानुमान है। आईएमडी की तरफ से जारी आधिकारिक आंकड़ों के मुताबिक प्रदेश में सबसे अधिक तापमान शेखपुरा में चालीस दशमलव सात डिग्री रहा। इसके अलावा पटना, गया और डेहरी में दिन का तापमान चालीस या इससे अधिक रहा। यह सामान्य से एक से चार डिग्री अधिक पारा रहा। इसके अलावा उनचालीस से चालीस डिग्री सेल्सियस के बीच तापमान वाले जिले में भागलपुर, जमुई, औरंगाबाद, खगड़िया, बांका, नवादा, हरनौत, नालंदा और सारण, जिरदोई में दर्ज किया गया। इसी तरह दक्षिणी मध्य बिहार तपिश अधिक महसूस कर रही है। दक्षिण मध्य बिहार में हवा में नमी तेरह से बाईस प्रतिशत के बीच रही, इससे अधिक तपिश महसूस की गई। बिहार में लिपिक, अमीन और कानूनगो के दस हजार से अधिक पदों पर बहाली प्रक्रिया शुरू, इस दिन तक कर सकते हैं आवेदन। बिहार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की ओर से राज्य में भूमि सर्वेक्षण का काम जल्द पूरा करने के लिए दस हजार एक सौ एक कर्मचारियों की नियुक्ति की प्रक्रिया आरंभ कर दी गई है। विभाग द्वारा विशेष सर्वेक्षण लिपिक के सात सौ चौवालीस पद, विशेष सर्वेक्षण सहायक बंदोबस्त पदाधिकारी के तीन सौ पचपन पद, विशेष सर्वेक्षण अमीन के आठ हजार दो सौ चौवालीस पद और विशेष सर्वेक्षण कानूनगो के सात सौ अंठावन पदों का विज्ञापन जारी कर दिया है। जानकारी के लिए बता दें कि 13 अप्रैल से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। आवेदन की अंतिम तिथि 12 मई है। नए कर्मियों की नियुक्ति के बाद सर्वे का काम भी जल्द से जल्द समाप्त कर लिया जाएगा। बिहार में कोरोना के 236 एक्टिव केस, पटना में एक डॉक्टर सहित 32 नए संक्रमित मिले। जहाँ देखिए पटना में कोरोना संक्रमण बढ़ता ही जा रहा है। जिले में बुधवार को एक डॉक्टर समेत 32 लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इनमें तीन मरीज पीएमसीएच व आईजीएमएस अस्पताल में पाए गए हैं। वहीं छह मरीज डिस्चार्ज भी किए गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिलहाल 111 मरीज सक्रिय हो गए हैं। 24 घंटे में कुल तीन हजार नौ सौ सतासी लोगों की जांच हुई। सबसे अधिक बिरानवे लोगों की जांच पीएमसीएच में हुई। 40 प्रतिशत आरटीपीसीआर व 60 प्रतिशत एंटीजन किट से जांच की गई। वहीं एनएमसीएच में कोविड की जांच में एक डॉक्टर समेत तीन संक्रमित पाए गए हैं। वहीं देखिए राज्य के आठ जिलों में कोरोना के कुल संतावन नए संक्रमित पाए गए हैं। इसके साथ ही राज्य में एक्टिव केस की संख्या बढ़कर 236 पहुंच गई है। पटना के अलावा भागलपुर जिले में नौ, खगड़िया जिले में पाँच, मुंगेर जिले में चार और दरभंगा जिले में दो संक्रमित पाए गए हैं।
बिहार में नए शिक्षक नियमावली के तहत नियुक्ति की तैयारी शुरू, शिक्षा विभाग ने सभी जिलों से मांगी रिक्तियां। बिहार विद्यालय में अध्यापक की नियुक्ति के लिए बनाई नियमावली के आलोक में शिक्षा विभाग एक्शन में है। बुधवार को जिला शिक्षा पदाधिकारी को इससे संबंधित अधिकारी के निर्देश पत्र जारी कर दिया है। इसमें विभाग ने अविलंब विषयवार रिक्तियां भेजने के लिए कहा गया है। यह रिक्तियां पंचायत और नगरीय निकाय से जुड़े नौ हजार नियोजन इकाई से वापस मांगी जा रही है। जिलों से यह रिक्तियां भी विषयवार मांगी गई है ताकि रिक्तियों में स्पष्टता रहे। शिक्षा विभाग ने इस संदर्भ में औपचारिक पत्र जारी कर दिया गया है। सभी नियोजन इकाइयों से रिक्तियों की जानकारी शिक्षा विभाग लेगा। इसके बाद विभाग जिलावार रोस्टर क्लियरेंस कराया जाएगा। रिक्तियां रोस्टर क्लियरेंस के बाद आरक्षण कोटवार अधियाचना आवश्यकता अनुसार आयोग को भेजी जाएगी, तब आयोग रिक्तियां प्रकाशित करेगा। बड़ी खबर में देखिए, बिहार को भी मिलेगी सस्ती गैस, प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा पाइपलाइन परियोजना के तहत होगी आपूर्ति। केंद्र सरकार के महत्वाकांक्षी ऊर्जा गंगा पाइपलाइन परियोजना अब देश के पूर्वी राज्यों बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश, ओडिशा और पश्चिम बंगाल को सस्ती गैस आपूर्ति कराने को तैयार है। आधिकारिक सूत्रों ने यह बुधवार को यह जानकारी दी है। परंपरागत रूप से प्राकृतिक गैस का इस्तेमाल बिजली और उर्वरक उत्पादन में किया जाता है। इससे वाहन ईंधन सीएनजी और रसोई में इस्तेमाल होने वाली गैस पीएनजी में बदल जाता है। अभी तक यह गैस सिर्फ पश्चिमी और उत्तरी क्षेत्रों में उपलब्ध थी। इसकी वजह से यह गैस को स्रोत के उपयोगकर्ता तक पहुंचने वाली पाइपलाइन सिर्फ इन क्षेत्रों तक सीमित थी। बता दें कि गैस पाइपलाइन गैस के परिवहन का सबसे सस्ता साधन है। वहीं देखिए, इस पाइपलाइन से सरकार के प्राकृतिक गैस के दाम घटाने के फैसले के बाद देश के पूर्वी क्षेत्रों के उपभोक्ताओं को सस्ते सीएनजी और पीएनजी की आपूर्ति करने में मदद मिलेगी। इससे गैस की कीमतों में लगभग पाँच से सात रुपये की कमी का लाभ और बीस कस्बों और शहरों के उपभोक्ताओं को मिल रहा है। धरना प्रदर्शन मामले में पप्पू यादव दोषी करार, एक साल की सजा। एमपी एमएलए कोर्ट के विशेष न्यायाधिक दंडाधिकारी आदित्य देव ने बुधवार को धरना प्रदर्शन के एक मामले में पूर्व सांसद राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव को दोषी करार दिया है। विशेष अदालत ने पूर्व सांसद पप्पू यादव को भारतीय दंड संहिता की तीन धाराओं में दोषी करार देते हुए एक वर्ष कैद और पाँच हजार रुपया जुर्माना की सजा सुनाई है। सजा के इस फैसले के खिलाफ सेशन कोर्ट में अपील दायर करने के लिए उन्हें औपबंधिक जमानत पर रिहा कर दिया गया है। मामले में फैसला सुनने के लिए पप्पू यादव विशेष न्यायाधिक दंडाधिकारी की अदालत में दोपहर तीन बजे उपस्थित हुए थे। पप्पू यादव के वकील अजय कुमार ने बताया कि यह आपराधिक मामला फतुहा थाना क्षेत्र में वर्ष दो हज़ार तीन का है। फतुहा में एक युवक का अपहरण हो गया था। उसी युवक की बरामदगी और अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई को लेकर 16 मार्च 2003 को धरना प्रदर्शन किया गया था। इसी प्रदर्शन को लेकर पुलिस ने एक आपराधिक मुकदमा दायर किया गया था। बाद में चार्जशीट दायर की गई थी। विशेष अदालत में पांच अभियोजन गवाह पेश किए गए थे। गवाहों के बयान और उपलब्ध साक्ष्य के आधार पर विशेष न्यायिक दंडाधिकारी ने आरोपित पप्पू यादव को दोषी करार देते हुए सजा सुनाई।
जातीय गिनती पर पूरा शिक्षकों की नई भर्ती नियमावली का गुस्सा, जाति आधारित गणना ड्यूटी का बहिष्कार शुरू। बिहार कैबिनेट के नए शिक्षक नियुक्ति नियमावली पर मुहर लगाने के 24 घंटे बाद ही इसका विरोध शुरू हो गया है। शिक्षक संघ और शिक्षक अभ्यर्थियों ने इस नए नियमावली को लेकर सड़क पर उतर चुके हैं। राज्य सरकार के इस नियमावली के विरोध में बुधवार को लाखों शिक्षकों ने काला दिवस मनाया। सभी जिला मुख्यालय में नियमावली के प्रति जलाकर विरोध किया गया। वहीं बिहार राज्य शिक्षक महासंघ के राज्य नेतृत्व के आह्वान पर जिला इकाई ने बुधवार को डीएम को आवेदन देकर जाति आधारित गणना का बहिष्कार करने की सूचना दी। बता दें कि महासंघ ने मंगलवार को ही सरकार के नए नियमावली के खिलाफ एकता चौक के पास विरोध प्रदर्शन व पुतला दहन के दौरान इस आशय का संकेत दिया था। सरकार द्वारा शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा देने के लिए आयोग द्वारा परीक्षा लेने और विभिन्न प्रकार के प्रोन्नति व स्थानांतरण नहीं मिल पाने के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया था। शिक्षकों ने नए नियमावली को धोखा बताते हुए इसे वापस लेने की मांग सरकार से की थी। 2024 को लेकर सियासी गोलबंदी, नीतीश तेजस्वी केजरीवाल की मुलाकात। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ सियासी लामबंदी तेज हो गई है। बिहार के सीएम नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने बुधवार की शाम को आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मुलाकात की। इससे पहले सीएम नीतीश कुमार ने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी से मुलाकात की। खड़गे, राहुल और तेजस्वी के साथ एक संयुक्त संवाददाता सम्मेलन में नीतीश कुमार ने कहा कि हम ज़्यादा से ज़्यादा दलों को एकजुट करने की कोशिश करेंगे। समाचार एजेंसी पीटीआई ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि साल 2024 के आम चुनाव को लेकर विपक्षी गोलबंदी को सुनिश्चित करने के लिए कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के साथ बैठक में ज़्यादा से ज़्यादा दलों को एक साथ लाने के लिए मंथन हुआ है। बैठक के बाद जनता दल की ओर से बयान जारी किया गया है। इसमें कहा गया है कि साल 2024 के लोकसभा चुनाव में नीतीश कुमार विपक्षी एकता के सूत्रधार साबित होने वाले हैं। बिहार में इस साल औसत से कम होगी मानसून की बारिश, आईएमडी ने जारी किया पूर्वानुमान। बिहार में इस साल दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी बारिश औसत से कम होगी। कुछ एक जिलों में ही औसत बारिश संभव है। आईएमडी की तरफ से मंगलवार को जारी प्रारंभिक पूर्वानुमान में साफ तौर पर बता दिया कि प्रदेश में ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जहां सामान्य या इससे अधिक बारिश होने का पूर्वानुमान है। इधर बिहार में 14-15 अप्रैल से लू चलने की आशंका है। ऐसी स्थिति उसके तीन चार दिनों तक जारी रहेगी। इधर मंगलवार को दक्षिणी बिहार में पारा उनचालीस से 40 डिग्री सेल्सियस के बीच दर्ज किया गया है। बिहार में 20 अप्रैल से शुरू होगी गेहूं की खरीद, सरकार के सामने टारगेट पूरा करने की चुनौती। बिहार में गेहूं खरीद 20 अप्रैल से शुरू हो रही है। उससे पहले ही व्यापारी ज्यादातर बाजार का भाव देखकर गेहूं खरीदने लगे हैं। खेत से ही व्यापारी गेहूं ले जा रहे हैं, भुगतान भी नगद कर रहे हैं। ऐसे में इस बार भी गेहूं खरीद का लक्ष्य पूरा होना मुश्किल दिख रहा है। इस बार सरकार ने 10 लाख मीट्रिक टन गेहूं खरीद का लक्ष्य तय किया है। इक्कीस सौ पंद्रह रुपये प्रति क्विंटल न्यूनतम समर्थन मूल्य तय किया है। यह पिछले साल से एक सौ दस रुपये ज़्यादा है।
बावजूद बाजार भाव इक्कीस सौ से बाईस सौ रुपये के बीच चल रहा है। पुष्ट दाने वाले गेहूं को चौबीस रुपये प्रति क्विंटल तक मिल रहा है। इसी कारण किसान भी पैक्सों की बजाय व्यापारी को ही गेहूं बेच दे रहे हैं। किसानों का कहना है कि बेहतर बाजार भाव मिल रहा है तो पैक्स का इंतजार क्यों करें। घर में देखिए, बिहार में जल्द होगी तीन लाख शिक्षकों की बहाली, अच्छी सैलरी के साथ मिलेगी कई सुविधाएं, तेजस्वी ने किया ऐलान। जहाँ देखिए, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी प्रसाद यादव ने सोमवार को ट्वीट करके कहा कि राज्य में अब बहुत जल्द ही लगभग दो लाख पच्चीस हजार तथा कुल तीन लाख शिक्षकों की नियुक्ति होगी। शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा दिया जाएगा, जिसमें आकर्षक वेतन के साथ ही सभी सुविधाएं प्रदान की जाएगी। पूर्व के जो नियोजित शिक्षक है वे भी बीपीएससी के माध्यम से एक परीक्षा पास कर नियमित शिक्षक बन सकते हैं। बड़ी खबर में देखिए, ईद से पहले नीतीश सरकार ने दी ईदी, बीस को ही मिल जाएगी अप्रैल की सैलरी। जहाँ देखिए, बिहार सरकार के कर्मियों के लिए खुशखबरी है। ईद को देखते हुए अप्रैल माह का वेतन बीस तक देने का निर्देश दिया गया है। वित्त विभाग ने इस संबंध में निर्णय भी लिया है। दरअसल ईद उल फित्र चांद के हिसाब से इक्कीस या बाईस अप्रैल को हो सकता है। अल्पसंख्यक समुदाय के इस पर्व को देखते हुए सरकार ने सभी कर्मचारियों और पदाधिकारियों को अप्रैल 2023 माह का वेतन 20 अप्रैल तक देने का निर्देश दिया है। इसके लिए वेतन संबंधित विपत्र 20 अप्रैल तक कोषागारों में प्रस्तुत करने और कोषागार पदाधिकारी द्वारा उसी दिन से ही उसे पारित कराने का फैसला लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मार्च 2022 में नीतीश सरकार ने सरकारी दफ्तरों में काम करने वाले मुस्लिम कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया था। रमजान के महीने में मुस्लिम कर्मी एक घंटे पहले कार्यालय आ सकते हैं और एक घंटे पहले कार्यालय से घर जा सकते हैं। छात्र छात्राओं को बकाया प्रोत्साहन राशि जल्द मिलेगी, देरी पर सीएम नीतीश कुमार ने जताई नाराजगी। जहाँ देखिए, चार साल और पाँच साल पहले मैट्रिक और इंटर प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण छात्र छात्राओं को अभी तक प्रोत्साहन राशि नहीं मिलने की शिकायत पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने प्रधान सचिव और राज्य के मुख्य सचिव को तलब किया। मुख्यमंत्री ने दोनों को निर्देश दिया कि सभी बकाया प्रोत्साहन राशि का भुगतान जल्द सुनिश्चित करे। उन्होंने पदाधिकारियों पर नाराजगी व्यक्त की कि अभी तक बकाया क्यों है, जबकि समाधान यात्रा के दौरान भी हमने सभी जिलों में इस संबंध में स्पष्ट निर्देश दिया था। बता दें कि जनता के दरबार में मुख्यमंत्री कार्यक्रम में विभिन्न जिलों से आए कई विद्यार्थियों की शिकायतें सुनने के बाद सीएम ने यह निर्देश दिया है। मुख्य सचिवालय परिसर में आयोजित जनता दरबार में सैंतालीस लोगों ने समस्याएं मुख्यमंत्री के समक्ष रखी और उन्होंने सभी के तत्कालीन समाधान का निर्देश संबंधित विभागों और अधिकारियों को दिया। बिहार के छात्रों को प्रमाण पत्र के लिए नहीं पड़ेगा भटकना, एकेडमिक बैंक में खुद जमा हो जाएंगे सर्टिफिकेट। बिहार के उच्च शिक्षण संस्थानों में अध्ययनरत दस हजार से अधिक विद्यार्थियों ने academic bank of credit programme में रजिस्ट्रेशन करा लिया है। इसमें तीन हजार विद्यार्थी राज्य के विश्वविद्यालयों और अंगीभूत कॉलेजों के हैं। ऐसे विद्यार्थियों के सभी एकेडमिक दस्तावेज मसलन अंक पत्र, सर्टिफिकेट, डिग्री और दूसरे सभी तरह के प्रमाण पत्र स्वतः एकेडमिक बैंक में जमा होते जाएंगे। उन्हें अपनी तरफ से इसमें अब कोई प्रयास नहीं करना होगा। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक अगर विद्यार्थी बीच में ही कॉलेज या विश्वविद्यालय बदलकर कहीं और एडमिशन लेना चाहेगा तो उसका नामांकन एकेडमिक बैंक के दस्तावेज से हो जाएगा।
उसे किसी तरह की अनापत्ति और शिक्षण संस्थान से किसी दस्तावेज निकलने की जरूरत नहीं होगी। पछुआ से पटना समेत 25 शहरों की बड़ी गर्मी, खगड़िया सबसे गर्म, 40 डिग्री के करीब पहुंचा तापमान। 24 घंटे के दौरान पटना समेत बिहार के 25 शहरों के अधिकतम तापमान में वृद्धि दर्ज की गई है। दोपहर में प्रचंड धूप के बीच पछुआ हवा लू में बदलने की तैयारी में है। विभिन्न शहरों के अधिकतम तापमान में भी दो डिग्री तक की वृद्धि दर्ज की गई है। रविवार को पटना का अधिकतम तापमान सामान्य से दो डिग्री सेल्सियस ऊपर दर्ज किया गया। यहाँ का अधिकतम तापमान अड़तीस दशमलव आठ डिग्री दर्ज किया गया। वहीं उनचालीस दशमलव पाँच डिग्री के साथ खगड़िया में प्रदेश का सर्वाधिक अधिकतम तापमान दर्ज किया गया। नालंदा में अड़तीस दशमलव तीन डिग्री, गया में सैंतीस दशमलव आठ डिग्री, शेखपुरा में उनचालीस डिग्री, जमुई का अधिकतम तापमान अड़तीस दशमलव एक डिग्री दर्ज किया गया। बता दें कि आने वाले कुछ दिनों के दौरान प्रदेश के कई जिलों में अधिकतम तापमान बढ़ने के आसार है। मौसम विभाग ने पंद्रह अप्रैल से तापमान चालीस डिग्री तक पहुंचने की आशंका जताई है। इस दौरान गर्म हवा लोगों पर कहर बरपा सकती है। आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।